क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आप लोग के अपने trust channel CollectiveStudyForSuccess से आप लोग का स्वागत करता हूँ। 26 JULY के CURRENT AFFAIRS हम लोग देखने वाले हैं हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ ज्वाइन कर लीजिएगा। इस वीडियो की PDF CURRENT AFFAIRS की, एमसीक्यू वाला जो आता है वीडियो 10 बजे सुबह, उसकी PDF, ये सारा कुछ और बाकी सारे नोटिफिकेशन, एडिटोरियल का ऐसे वीडियो बनाया गया था, क्या क्या चीज़ें हमारी चल रही हैं, सब कुछ आपको वहाँ पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा। टेलीग्राम का चैनल है, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करिए, ठीक। और ये नंबर है nine six five zero three four seven two seven two, इसके ज़रिए आप जो है PAID COURSES जो हमारे चल रहे हैं UPSC UPPSC के लिए 2023 का, 2022 Mains के लिए Mains Answer Writing, आपका जो है CURRENT AFFAIRS का मॉड्यूल और जो है डाउट डिस्कशन, सिर्फ डाउट के लिए भी एक जो है पेड ग्रुप है हमारा। इस नंबर पे nine six five zero three four seven two seven two पे आप हमसे बात कर सकते हैं। आज के वो 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि prelims और Mains एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, UPSC, UPPSC, BPSC, other state PCS examination में, वो हैं ये सारे जिनको अब हम लोग देखेंगे विस्तार से। देखिए पहला है कि ये देख रहे हो, ये पैसेंजर फेरी है, ये एक, एक जगह से आइलैंड तक, जैसे गुजरात जाओ आप तो आपको दीव आइलैंड तक जाना है तो इसके थ्रू जा सकते हो, फेरी होती है ये, रो पैक्स भी इसको बोलते हैं। तो मेजर पोर्ट से जो ये फेरी चलती हैं, तो गवर्नमेंट ने ये कहा है कि जो वेसल से रिलेटेड कुछ चार्जेस वार्जेस होते हैं या फिर कहाँ पे उसको खड़ा होना है तो उसको बोलते हैं बर्थ हायरिंग, ठीक। मान लीजिए कई सारी जगह ऐसे बनी हुई है, जैसे कार पार्किंग होती है ना, अलग अलग जगह होती है, वैसे इनकी भी बर्थ हायरिंग होती है, तो वहाँ के भी कुछ चार्जेस लगते हैं। तो गवर्नमेंट ने अभी मना कर दिया है कि हम कोई चार्जेस नहीं लेंगे मेजर पोर्ट पे, कोई भी ऑल बर्थ हायरिंग और वेसल रिलेटेड चार्जेस नहीं लेंगे, क्योंकि ऑलरेडी जो तेल की कीमतें हैं मरीन ऑयल में भी जो चलता है, मरीन फ्यूल में, जैसे कि लो सल्फ़र, ठीक, high flash, high speed diesel जो है वो छिहत्तर हज़ार रुपये प्रति किलो लीटर से बढ़कर एक लाख इक्कीस हज़ार रुपये प्रति किलोमीटर, किलो लीटर हो गया, जो कि बहुत ज़्यादा है। तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर जो है रियायत दी गई है, इस तरीके के जो चार्जेस हैं वो नहीं लगेंगे। अगला टॉपिक है सावनेर धापेवाड़ा गोंडखेरी सेक्शन, एक नेशनल हाईवे है पाँच सौ सैंतालीस ई, ठीक है, नागपुर में नितिन गडकरी जी ने जो है इसको इनॉग्रेट किया, ठीक, याद रखना प्रधानमंत्री जी ने नहीं किया है, कभी-कभी ऐसा होता है तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। 4 लेन की जो है ये सावनेर धापेवाड़ा गोंदखेरी, गोंडखेरी जो है ये सेक्शन है। यहाँ सर क्या होता है कि ज़्यादातर बहुत ट्रैफिक रहता था, ठीक, गणेश टेम्पल के लिए जो पिलग्रिम जाना चाहते हैं और जो कि अडासा में है, और विट्ठल रुक्मणी टेम्पल जो धापेवाड़ा में है, तो वहाँ जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा जो है ट्रैफिक रहता था, तो उससे जो है छुटकारा मिल जाएगा। और ये 4 लेन का जो ब्रिज बनाया गया है, ठीक, ये चंद्रभागा रिवर का है, जो कि पूर्णा रिवर की सहायक नदी है, ट्रिब्यूटरी ऑफ पूर्णा रिवर गोदावरी की, ठीक, साउथ की गोदावरी आपको पता ही है, गोदावरी की सहायक नदी या फिर ट्रिब्यूटरी है, बस इतना ध्यान रखिएगा। बाकी ट्रैफिक फिर कम हो गया, लॉजिस्टिक इंडस्ट्रियल पार्क भी यहाँ पर घोंडकेरी और चिंच भवन में खुलेंगे, नागपुर के पास में ये सारी चीज़ें। अगला टॉपिक है अनुशीलन समिति। आप लोग मालूम होगा कि जब स्वतंत्रता संग्राम चल रहा था, स्वतंत्रता संग्राम ब्रिटिशर्स के खिलाफ, तो कई सारी जो है रिवोल्यूशनरी टेररिस्ट और सीक्रेट सोसाइटीज़ बनाई गई थी ब्रिटिशर्स को के राज को उखाड़ फेंकने के लिए, ठीक। तो उसमें से एक इसी तरीके की सीक्रेट सोसाइटी थी, इसका नाम था अनुशीलन समिति। तो अभी जो शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने कहा है कि नया नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आने वाला है, राष्ट्रीय पा-, पाठ्यचर्या की रूपरेखा आने वाली है। तो उसमें इन्होंने अपील करी है कि एनसीईआरटी में ये अनुशीलन समिति के बारे में और ज़्यादा जो है बताया जाए, पढ़ाया जाए, ठीक। और ये एक तरीके का जो है प्रोमिनेंट सीक्रेट रेवोल्यूशनरी सोसाइटी थी और बंगाल से ये संचालित की जाती थी और जो औपनिवेशिक रूल था, कॉलोनियल रूल था, उसको उखाड़ फेंकने की यहाँ पर जो है प्लानिंग वैनिंग चलती थी, ठीक। और इसने काफ़ी ज़्यादा मोमेंटम भी दिया था भारतीय स्वतंत्रता संग्राम को। इसको किसने मतलब संस्थापित किसने किया था, तो सतीश चंद्र, प्रमथा मित्र, अरविंदो घोष, सरला देवी। अनुशीलन समिति जो है one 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 among the many illustrious institution थे लैंड ऑफ बंगाल, मतलब काफ़ी बढ़िया शानदार इंस्टीट्यूशन थे। ये फाउंडर है, इनको याद कर लेना, पूछता है इस तरह के क्वेश्चन, ठीक। ये पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगी, वहाँ पे आके आप देख सकते हो, पढ़ सकते हो। मैं बस मेन मेन कॉन्सेप्ट और मेन कौन कौन चीज़ ध्यान देना वो बताता चल रहा हूँ ताकि आपको याद हो जाए। लेजेंड्स लाइक देशबंधु चितरंजन दास, तो सी आर दास को चितरंजन वो देशबंधु भी बोला जाता है, ध्यान रखना, ठीक। सुरेंद्र नाथ टैगोर, जतीन्द्र नाथ बनर्जी, बाघ जतिन, ठीक, ये सब जो है अनुशीलन समिति से जुड़े हुए थे। हेडगवार जो थे वो भी इसके पूर्व छात्र थे सोसाइटी अनुशीलन समिति के, ठीक। अगला टॉपिक है आपका यूनानी आयुष का फुल फॉर्म क्या होता है? आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी, नेचुरो नेचुरोपैथी भी होता है, ठीक है। और सोवा रिग्पा भी इसमें बोला, हालांकि फुल फॉर्म शॉर्ट फॉर्म में नहीं है, लेकिन सोवा रिग्पा और नेचुरोपैथी भी होता है, ठीक। तो यहाँ पे देखो बेंगलुरु में एक इंस्टीट्यूट है यूनानी मेडिसिन की, ठीक। यूनानी संबंधित जो भी मेडिसिन का बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन है, जहाँ पर लोगों को डॉक्टरेट की ग्रेजुएशन और वो यूनानी में, जैसे इंजीनियरिंग का कॉलेज होता है ना, डॉक्टरी का कॉलेज होता है, वैसे यूनानी में डॉक्टरी का कॉलेज है, ये समझ लो, ठीक। तो उसी बेंगलुरु वाले का एक सैटेलाइट इंस्टीट्यूट जो है गाज़ियाबाद में खोला गया है, national institute of Unani medicine Ghaziabad. तो यूपी पीसीएस के पेपर में ये पूछा जा सकता है। और इसको जो है अभी सर्बानंद सोनोवाल जो है वो पहुँचे थे इंस्पेक्शन करने के लिए।
और यहाँ पर एक मार्च 2019 को ये खोला गया था, फाउंडेशन स्टोन रखी गई थी सॉरी। और इसमें वही डॉक्टरल पीजी वीजी सब डिसिप्लिन में मिलेगा। और education हेल्थ केयर क्या चीज़ें कैसे क्या होनी चाहिए यूनानी संबंधित, ये सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़ाई जाएंगी, करवाई जाएंगी। ठीक, अगला टॉपिक है नीरज चोपड़ा। देखिए वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप ये कहाँ पे हो रही है? ओरेगॉन में हो रही है, यूएसए। ठीक, इसमें india का मतलब बहुत परफॉर्मेंस बहुत ही बुरा है, आपको वैसे बताऊं तो। एथलेटिक्स में ये बोला जाता है कि इंडियंस जो है एथलीट नहीं होते हैं, तो ये कैसे इसको पता किया जाए? तो ऐसा मतलब मैं नहीं कह रहा हूँ, बाकी उसमें बोल रहा हूँ। तो उसमें आप देखो कि जो एथलेटिक्स वाले जो चैंपियनशिप होती हैं पूरे वर्ल्ड में, ओलंपिक्स होता है, तो उसमें हमारे मेडल कम आते हैं। खैर अभी नीरज चोपड़ा जी ने जो है ओलंपिक्स में हम लोग को गोल्ड दिलवाया था, पूरे वर्ल्ड में जो है उन्होंने अपना लोहा मनवाया। और अभी फिर से अभी वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप में भी इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। और आपको ये जानकर हैरानी होगी कि सिल्वर मेडल इन्होंने जीता है अट्ठासी दशमलव कुछ मीटर दूरी का भाला फेंक कर। जब ये ओलंपिक में जीते थे तब 86 था, मुझे याद आ रहा है आसपास, तो कम था इससे, ठीक, उससे ज़्यादा अच्छा किया। लेकिन एक ग्रेनेडियन मतलब वो वेस्ट इंडीज़ की तरफ के एक, एक कंट्री है, तो मतलब एक द्वीप है, तो उन्होंने जो है तीन बार फेंका, तीनों बार 90 मीटर से ज़्यादा फेंका और सबसे लंबी दूरी का 90.54 मीटर था, तो उनको जो है सिल-, अ, गोल्ड मिला है। नीरज चोपड़ा जी को सिल्वर मिला है। और भारतीय को, किसी भारतीय को पहली बार ये सिल्वर मिला है। इससे पहले अंजू बॉबी जॉ-, अ, जॉर्ज, अंजू बॉबी जॉर्ज जो कि लंबी कूद की, लंबी, ठीक है ना, लंबी मतलब ऐसे कूदना है, तो <laughs> लंबी कूद की खिलाड़ी थी, उनको 2003 में मिला था, मतलब 20 साल बाद, बीस, 2003 में मेडल मिला था, वो भी ब्रॉन्ज था, कांस्य था, ठीक। इनको यहाँ पे क्या मिला है, रजत पदक मिला है आपका, अ, सिल्वर का, सिल्वर पदक मिला है, वो भी 20 साल बाद। तो ये बीच में कुछ एथलेटिक्स में है ही नहीं। अभी हम लोगों ने पीछे पढ़ा भी था अपने CurrentAFFAIRS में, केरला के व्यक्ति हैं, उन, उन्होंने, अ, लंबी कूद में ही जगह बना ली थी फाइनल में, तो वही बहुत बड़ी बात थी। फाइनल में जगह बना के 7वें नंबर पर रहे थे। यहाँ पे सबने बोला कि अरे गोल्ड आना चाहिए था, नीरज चोपड़ा गोल्ड, तो नीरज चोपड़ा ने बड़े अच्छी बात कही। उसने ये कहा कि देखो मैं स्पोर्ट्समैन हूँ और मैं खुद एज ए स्पोर्ट्समैन ये चीज़ समझता हूँ कि आप हमेशा बेहतर से बेहतर करने की कोशिश करते हो, चैलेंज को और मज़े के साथ में फेस करते हो, लेकिन हमेशा आप ये कहो कि गोल्ड आया तो गोल्ड ही आएगा, तो ऐसा तो नहीं है। यहाँ पे उन्होंने कहा कि हो सक-, ये भी हो सकता था कि कोई भी मेडल नहीं आता, लेकिन फिर भी जो है सिल्वर आया है और सिल्वर बढ़िया है, ऐसा नहीं है कि कोई कम है, परफॉर्मेंस भी अच्छा था, तो अच्छी चीज़ है, अच्छी बात उन्होंने वहाँ पे बोली।
अगला टॉपिक है विंड पावर से संबंधित। देखिए भारत में क्लीन एनर्जी से संबंधित जो है कई सारे एम हैं, टारगेट्स। जैसे 500 गीगावाट जो है हम लोग इंस्टॉल करना चाहते हैं 2030 तक, ठीक है। और जो 50% जो हमारी वो होगी पूरी टोटल एनर्जी का सेटअप होगा उसमें से 50% रिन्यूएबल अक्षय ऊर्जा के थ्रू होना चाहिए, ऐसा हम सोच रहे हैं, ठीक है। अब उसमें सोलर एनर्जी का सबसे बड़ा रोल है। 500 वाट में 300 कुछ 350 तो शायद सोलर का अकेले का है। विंड पावर उसके बाद है, फिर स्मॉल हाइड्रो है, न्यूक्लियर है, जो भी है। तो यहाँ पर विंड पावर का एक टारगेट है कि साठ हज़ार मेगावाट हम विंड पावर के प्रोजेक्ट इंस्टॉल करेंगे 2022 यानी इस साल तक। लेकिन इसका छियासठ प्रतिशत ही हम कर पाए, यानी कि टू बाई थर्ड ही अभी तक कर पाए हैं। साठ का मतलब अभी चालीस हज़ार मेगावाट कर पाए, टू टू बाई थर्ड अगर देखोगे तो। अभी मिनिस्ट्री ने क्या कहा कि देखो ऐसा है कि हमने एक रिवर्स ऑक्शन की बात करी हुई थी, जो अक्षय ऊर्जा में हम ऑक्शन करते हैं, नीलामी करते हैं कि भैया कौन आएगा बताइए, यहाँ पे कौन अक्षय ऊर्जा के थ्रू बिजली प्रोवाइड करना चाहता है या बनाना चाहता है। तो कई सारे आते हैं, नीलामी होती है। तो ज़्यादातर नीलामी में आपने सुना होगा, पिक्चर में देखा भी होगा या फिर आईपीएल की बिडिंग में ऑक्शन में देखा होगा कि उसमें कहते हैं कि ये एक लाख रुपए, एक लाख रुपए एक, एक लाख रुपए दो, एक लाख रुपए तीन, तो इनको मिलता है ये फला फला, ऐसा होता है ना। वो हुआ ऑक्शन, नीलामी, उसमें ज़्यादा बोलने वाले को मिलता है। लेकिन रिवर्स ऑक्शन में क्या है, उल्टा। यहाँ पर अक्षय ऊर्जा से बनी बिजली जो सबसे कम पैसे में दे पाएगा वो उसको जो है प्रोजेक्ट मिलेगा। इसको बोलते हैं रिवर्स ऑक्शन। इसमें ट्रांसपेरेंसी भी होती है, सभी लोग बैठे हुए हैं, सब ट्रांसपेरेंसी के साथ में हो रहा है, कोई ये तो है ना कि कागज छुपा लिया, किसी का हटा दिया। ट्रांसपेरेंसी भी होती है और जो कम में दे रहा है तो बढ़िया है पब्लिक के लिए, उसमें जो है उसको प्रोजेक्ट मिलता है, तो पब्लिक को सस्ते में अक्षय ऊर्जा की मिलती है। लेकिन दिक्कत क्या है कि जो फाइनली रेट आ रहा है वो बहुत ही कम है, कमर्शियली वाइबल नहीं है कि जो कोई मतलब वो प्रोजेक्ट लेना भी चाहे। Two point four rupees per unit है, बहुत ही मतलब कम है, सोलह यूनिट की अगर बात करी जाए तो। लोग इस समय क्या है कि लेना ही नहीं चाह रहे प्रोजेक्ट, और विंड एनर्जी तो बिल्कुल नहीं लेना चाह रहे हैं। तो इसलिए गवर्नमेंट ने कहा है कि हम रिवर्स ऑक्शन को हटा रहे हैं, हम उसको जो है ख़त्म कर रहे हैं इस प्रैक्टिसेस को, लो प्राइस वाले को। अब आप जो है आ, इसके बिना भी आके बढ़िया अगर आप करना चाहते हो तो करो, ठीक। थोड़ा बहुत जो ये अनरिलायबल वाली चीज़ है, जो इतना कम पैसा है, इसको थोड़ा सा देखेंगे। मतलब देखिए हर जगह है, अब कोई काम कर रहा है, लगातार काम करता जा रहा है, ठीक है, लेकिन उसको उसका जो है वहाँ पर बेनिफिट मिल रहा है, तो पेट भरने के लिए कुछ तो चाहिए ना।
मतलब जैसे मैं आपको खुद बताऊँ तो मैं एक चवन्नी आप लोग से नहीं कमा रहा हूँ, सच बता रहा हूँ, कोई चवन्नी, हर काम कमाने के लिए किया भी नहीं जाता है, सच्ची बात तो ये है। तो मैं उस हिसाब से कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग ना लाइक करते हो, ना कोई शेयर करते हो, ना सब्सक्राइब करवाते हो, ठीक। कोई motivation मेरे लिए नहीं है, मैं चाहे इतना भी motivation आप लोग के लिए कर लूँ, कोई motivation आप लोग नहीं करते हो, जो कि बात सत्य है। तो थोड़ा बहुत अगर ये करोगे तो अच्छी बात है, मुझे भी अच्छा लगता है कि चलो लोग तक पहुँच रही बातें, चीज़ें पहुँच रही, अच्छा क्वालिटी उसमें पहुँच रही, तो ये चीज़ करना चाहिए। तो अभी वही अनरिलायबल हो रहा था, तो वो भी उन्होंने गवर्नमेंट ने मतलब बंद कर दिया। हो सकता है कि मैं भी कुछ आगे ऐसा कुछ करूँ, बंद बंद करना पड़ सकता है कुछ, क्योंकि सबको देखो पेट भरना है, ऐसा तो है ना कि आप लोग चवन्नी तो कमा के नहीं देना, ना उसको जो है आगे बढ़ाना है। अच्छा, डिसलाइक वाले जो हैं वो तो अपना बढ़िया राक्षसों की तरह डिसलाइक करते हैं आगे, मतलब एक या एक या दो डिसलाइक तो आते ही हैं जो बिल्कुल फिक्स्ड हैं, और मुझे मालूम भी है कौन है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप लोग के लाइक नहीं बढ़ रहे हैं, ये थोड़ा सा निराशजनक, निराशाजनक है मेरे लिए। ठीक, आगे वाला टॉपिक है साइंस एंड टेक्नोलॉजी संबंधित फाइबराइजेशन। देखो, जो भी टावर लगे आप लोगों ने देखे होंगे, जो आ, मोबाइल टावर होते हैं, तो उसमें ज़्यादातर एक डम, एक पूरा ड्रम लगा होता है, ठीक। तो वो ड्रम जो है आपका माइक्रोवेव एंटीना होता है। एक्चुअली माइक्रोवेव वही है जिससे खाना वाना पकाते हो आप घर पे अवन में। तो उस माइक्रोवेव के थ्रू एक टावर दूसरे टावर से कनेक्ट करता है और मतलब मोबाइल कनेक्शन इसके थ्रू चलता है। तो ये तो आपको दिख जाता है। लेकिन दूसरा होता है फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर डालकर, ऑप्टिकल फाइबर डालते हैं, जैसे ये है, तो इसमें लाइट ट्रेवल करती है, लाइट के ट्रेवल के साथ में डाटा भी ट्रेवल करता है। स्पीड ऑफ लाइट के आसपास ही होती है ये, तो आप तो बहुत तेज़ है और इसको जो है हैक वैक करना भी बड़ा मुश्किल होता है। और इसमें ये कैसे, मतलब ये लाइट इतनी तेज़ी से कैसे ट्रेवल कर पाती है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से। ये आप लोगों ने सुना होगा, डेजर्ट में मिराज टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से होता है, हीरे में जो चमक आती है वो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की वजह से होता है, ठीक। जो इंद्रधनुष बनता है उसमें भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है। कई सारे आप लोग को यहाँ पे एग्जाम्पल दे दिए हैं, ठीक है। तो ये जो है इसमें ऑप्टिकल फाइबर में भी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, इसमें लाइट ट्रेवल करती है, साथ ही साथ डेटा भी ट्रेवल करता है। तो ये होना चाहिए दो टावरों को जोड़ने के लिए, सभी टावरों को जोड़ने के लिए, इसी के थ्रू जो है डेटा वेटा चलता है। अब सरकार ये सोच रही है कि हम फाइव जी जो है उसका रोल आउट के लिए जो है पचहत्तर बहत्तर गीगा हर्ट्ज वाली जो फ्रीक्वेंसी है उसको हम बेचना चाहते हैं, एयरवेव्स को बेचना चाहते हैं। अरे भैया फ्रीक्वेंसी बेच दोगे लेकिन उसको, उसको जो है डेटा चलाने के लिए, ठीक, एक तो फ्रीक्वेंसी है जो आपको मतलब सिग्नल दे रही है, लेकिन जब आप मोबाइल के थ्रू कुछ डेटा भेज रहे हो वो कैसे ट्रेवल करेगा, पूरे सर्वर तक कौन लेके जाएगा, वो तो फाइबर ही लेके जाएगा ना, और फाइबर ही इतना बड़ा ज़्यादा डेटा इतनी सुरक्षित तरीके से ले आ सकता है। तो फाइबर तो केबल तो लगाओ। तो ये चीज़ यहाँ पे कही गई है कि फाइबराइजेशन होना चाहिए, फाइबर लगाने की प्रोसेस पूरा कंप्लीट करो, फिर जो है ये फाइव जी वाला ज़्यादा प्रभावशाली और इफेक्टिव हो पाएगा।
ठीक, यही सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। फाइबर बेस्ड मीडिया को हम लोग optical media, almost infinite bandwidth और ये सब कुछ बोलते हैं। इनफाइनाइट बैंडविड्थ होते हैं, आपको भेज सकते हो। अगला टॉपिक है स्नो लेपर्ड। स्नो लेपर्ड क्या होता है? हिम तेंदुआ। अभी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ india ने एक study करी। By the way, zoological survey of India के हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोलकाता में है। कहाँ पर है? कोलकाता, वेस्ट बंगाल में है। तो उन्होंने ये एक चीज़ बताई कि हिम तेंदुए को अगर तुम्हें ढूंढना है ना, स्नो लेपर्ड को अगर ढूंढना है, तो जो इसका खाना है, प्रे है, ठीक है ना, खाना है, जैसे कि ब्लू शीप होती है, ठीक है, दूसरी चीज़ होती है आपकी साइबेरियन आइबेक्स। तो जहाँ पर ये है, पाए जाते हैं ना ब्लू शीप और साइबेरियन आइबेक्स, वहाँ पहुँच जाओ, ये अपने आप ही आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ट्रैक हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये सोचो कि पहले मैं इसको ढूंढ लूँ तो बड़ा मुश्किल होता है। ये बहुत छिप छिपा के रहता है, तभी आज तक बचा हुआ, नहीं तो लोग मार के खा जाते हैं इसको। मतलब अभी भी मार रहे हैं, पोचिंग वोचिंग कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें। इंसान तो कई लोग लगे भी हुए हैं कि इनका संरक्षण हो चुके हैं, और साथ ही साथ इनकी खुद की जो छिप कर रहने की एक काबिलियत है, एबिलिटी है, वो भी इनको बचा के रखती है। तो अब खाना खाएं तो जाएंगे ना भाई साहब, तो जो उनके खाने के पास पहुंच जाओ, वहाँ पे इनको ट्रैक कर लो। ये study में जूलॉजिकल सर्वे ऑफ india की study ने बताया है। स्पीति वैली हिमाचल प्रदेश में study करी थी, आइबेक्स और ब्लू शीप जहाँ पाए जाते हैं वहाँ पहुँच जाना, वहीं मिल जाएगा भाई साहब स्नो लेपर्ड। ठीक, ये रगड माउंटेन एरियाज में रहता है, उबड़ खाबड़ पहाड़ी क्षेत्रों में और गैर वन क्षेत्रों में रहता है। बत्तीस सौ मीटर से पाँच हज़ार दो सौ मीटर के बीच की ऊंचाई में कवर करता है। और इसका जो प्रवास है संयोग, मतलब वो कहाँ बैरन एरिया है, ग्रासलैंड होते हैं, स्लोप, ज़्यादा बड़े बड़े पेड़ों वाली जगहों पर नहीं रहता ये, समझ गए। तो ये चीज़ें हैं। और इसको आई यू सी एन की रेड लिस्ट बुक में अगर देखो तो वल्नरेबल, जो है कैटेगरी में रखा गया है। भारत के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंतर्गत शेड्यूल वन का जानवर है, मतलब बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन इसको है। और काफ़ी इल्यूजिव माउंटेन कैट होता है, देखने में आसानी को मिलता नहीं है। अगला टॉपिक सोशल इशू संबंधित है, विषमतावाद या फिर विषम लैंगिकतावाद, हिट्रोपैसिमिज्म। हिट्रोपैसिज्म, हिट्रो का और पैसिज्म का अलग-अलग आपको पहले, अ, शब्द का अर्थ बता देता हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। हिट्रो मतलब ये होता है कि इट्स, अ, डिफरेंट सेक्स, ठीक, डिफरेंट सेक्स मतलब कि लड़का लड़की, मेल फीमेल, तो ये हिट्रो हो गया। अगर मान लीजिए कोई मेल मेल से जो है प्यार कर रहा है, बात कर रहा है, तो वो क्या हो गया, होमोसेक्स, ठीक है, ठीक, वो होमोसेक्सुअल हो गया, तो वो सेम, अ, उसका हो जाता है। और ये, अ, डिफरेंट है मेल फीमेल, लड़का लड़की, तो ये हेट्रो बोला जाता है, या फिर स्ट्रेट बोला जाता है सेक्सुअल ओरिएंटेशन की लैंग्वेज में, स्ट्रेट है भैया, सीधे हैं, ठीक। तो मतलब इसका ये नहीं मतलब है कि ये मत बोल देना कि अरे गे हैं तो क्या उल्टे हैं, नहीं, मतलब ये स्ट्रेट है, वो थोड़ा सा वही सारी चीज़ें हैं। तो हेट्रोपैसिमिज्म, पैसिमिज्म क्या होता है कि आप हर वो व्यक्ति, मतलब सिंपल लाइन में अगर बताऊं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो हर सम-, जो हर सोल्यूशन में प्रॉब्लम ढूंढ लेते हैं। मेरी बात समझना, जा मतलब <laughs> एक, एक आदमी होता है ऑप्टिमिस्ट, ठीक, वो हर प्रॉब्लम में जो है सोल्यूशन ढूंढ कर उस पर काम करता है। कुछ लोग इतने कंफ्यूज होते हैं, इतने ज़्यादा जो है परेशान होते हैं या फिर इतने ज़्यादा निगेटिव हो जाते हैं कि वो हर सोल्यूशन में प्रॉब्लम ढूंढ लेते हैं। कुछ भी आप उनको सोल्यूशन दे दो उसमें उनको प्रॉब्लम ही नज़र आती है। तो ये पैसिमिज्म होता है। अब दोनों चीज़ों को जोड़ के समझाता हूँ, दोनों चीज़ों को जोड़ के ये समझ में आएगा आपको कि जो भी हेटेरोसेक्सुअल हैं, जैसे, अ, होता ना मियाँ बीवी, पत्नी पति, तो वो लोग दोनों लोग ये बताते हैं कि जब उनकी शादी हो रखी है, अरे यार मेरा मन करता है कि मैं पूरी, पूरा घर भर छोड़ के हिमालय चला जाऊं, ठीक, लड़के ये बोलेंगे, लड़की ये बोलेंगे कि अरे यार मेरा मर्दों से और पहले से डेटिंग वेटिंग करके इतना दिमाग ख़राब हो गया है कि मेरे तो मर्दों में रुचि ही ख़त्म हो गई है, समझ रहे हो। तो ये होता है कि हेटेरोसेक्सुअलिटी में रहते हुए पैसिमिस्टिक हैं और हमेशा एक दूसरे पब्लिकली जो है एक दूसरे के साथ रहने में बड़ा डिससेटिस्फैक्शन है, इस चीज़ को बताते हैं, इसी को हेटेरो पैसिमिज्म बोला जाता है। आसान भाषा में जितना हो सकता है मैंने बताने की कोशिश करी है। इसके अलावा ना बुकिश लैंग्वेज लिखने की ज़रूरत है ना कुछ, सिंपल एक्सप्रेशन के साथ में आप डेफिनेशन लिखो अपनी लैंग्वेज में और फिर उदाहरण के साथ समझा दो। बुकिश लैंग्वेज के पीछे भागोगे, बुकिश मतलब क्या बताऊँ, नंबर नहीं आएंगे, सीधी सी बात है, ठीक। चाइना स्पेस स्टेशन, जैसे इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है ना, और जिस पे अलग सभी लोग जाते हैं, स्पेस में रह के कई सारे एक्सपेरिमेंट करते हैं, कई सारी चीज़ें जो है उन लोग को वहाँ पे समझने को मिलती है, फिर अपने जो भी स्पेस के मिशन है उन सब में वो यूज़ किए जाती हैं, जो भी, जो एक्सपेरिमेंट किए उससे रिजल्ट आए। तो उसी प्रकार से चाइना अपना स्पेस स्टेशन बना रहा है अलग से। ये वैसे ही होगा जैसे india है, क्या है कि मान लीजिए india के कुछ हमारे ऑफिसेज हैं, इसरो के अलग हैं, अलग अलग जगहों पे है, बेंगलुरु में है इसरो का हेडक्वार्टर है, हर जगह है। तो वैसे ही क्या है कि अंतरिक्ष में ही हम एक बना ले तो हमें अंतरिक्ष में रह के उस वहाँ के जो भी एक्सपेरिमेंट है वो हम वहाँ कर सकते हैं उसी माहौल में, समझ लो। जैसे मैं आपसे कहता हूँ कि टेस्ट को ऐसे देना है जैसे कि एग्ज़ाम हो। टेस्ट को मत सोचो कि यार टेस्ट है यार सब में गोला भर दूंगा आज तो, चाहे जो हो जाए, अरे भरूंगा गोला, ठीक है ना, तो वो चीज़ नहीं है। टेस्ट को ऐसे करो कि एग्ज़ाम है, जैसे एग्ज़ाम में देने हो ना कि आपको डर लगता है ऐसे, वैसे करो ताकि आपको एक रियलिटी वाला, आप ये मत सोचो कि जो एग्ज़ाम जब आएगा तभी, तब तो आप इतना डर जाओगे कि आप सोच ही नहीं पाओगे कुछ। तो the more, uh, The more you sweat in practice the less you bleed in war वाली बात है। तो वैसे ही चाइना ने अपना स्पेस स्टेशन जो है बनाने की कोशिश करी है और इसमें तीन मॉड्यूल हैं। एक मॉड्यूल है तियान है, ठीक, ये ऐसे है, ऐसे ये पूरा ये मॉड्यूल है। इसमें एक दूसरा मॉड्यूल जो है वेंशियन है और तीसरा मॉड्यूल जो है मैंगशियन है, ठीक। मैंगशियन मतलब होता है सपनों को, मतलब स्वर्ग को, को का सपना देखना। ये चाइनीज लैंग्वेज में स्वर्ग का सपना देखना। अभी जो है मैंगशियन लॉन्च नहीं किया गया है, इस साल अक्टूबर में हो सकता है लॉन्च कर दिया जाए। तियानहे जो मेन इनका स्ट्रक्चर है वो ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। लॉन्ग मार्च फाइव एक मतलब लॉन्च व्हीकल है सेट, उस पर लॉन्च कर दिया गया है। अभी जो news में है वो इसलिए है क्योंकि इन्होंने सेकंड मॉड्यूल जो है वेंशियन को लॉन्च कर दिया है, साइंस लैब है, ठीक, लॉन्च कर दिया है चाइना ने और सक्सेसफुली जो है ये लगा भी दिया गया है। लॉन्ग मार्च फाइव बी के जरिए लॉन्च किया गया था हैनान हाईलैंड पर, वेंगचांग स्पेस लॉन्च सेंटर है वहाँ से, ठीक, कंप्लीट सक्सेस रहा है। तियानहे मॉड्यूल जो मैंने आपको बताया ये इन्होंने अप्रैल 2021 में पहला भेज दिया था, अब ये है वेंशियन भेज दिया है। वेंशियन का मतलब होता है आपका, कहाँ लिखा हुआ था, वेंशियन मतलब क्वेस्ट फॉर द हेवन, मतलब हम ढूंढ रहे हैं, मतलब हम, हम उसको पाना चाहते हैं स्वर्ग को। और जो मैंगशियन है मतलब कि हम सपना देख रहे हैं, ड्रीमिंग ऑफ द हेवन, ठीक। और तियाने क्या चीज़ है, तियानहे, तियाने का आप लोग बताओगे। चलिए तो देखिए, चलिए थोड़ी बहुत मार्केटिंग कर लेते हैं। मार्केटिंग का जो वीडियो है वो ऑलरेडी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। मैंने आपको कई बार बताया मुझे मार्केटिंग नहीं आती, मुझे पढ़ाना आता है, आपको सिलेक्शन करना आता है, उसमें मैं माहिर हूँ। बाकी उस वीडियो मैंने बता रखा है, डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर लीजिएगा। UPSC UPPSC दो हज़ार तीस, दो हज़ार तेईस का कंप्लीट पेड ग्रुप है, prelims और मेंस दोनों का मिलाकर, ठीक। इसमें सब कुछ है, टेस्ट सीरीज है, prelims की पूरी टेस्ट सीरीज है, मेंस की नहीं है। बाकी रोज लाइव डाउट डिस्कशन होता है, रोज study प्लान दिया जाता है, रोज आप लोग के साथ में मैं बातचीत करता हूँ, क्या क्या सुधार हो सकता है वो करता हूँ, रोज मॉनिटरिंग चलती है। कभी भी आप डाउट पूछिए वो सारे चीज़ें बताए जाते हैं तुरंत, ठीक। मेंस आंसर राइटिंग प्रोग्राम है, इसके अलावा कंप्लीट करंट अफेयर मॉड्यूल है, डाउट डिस्कशन वाला प्रोग्राम भी है। 2023 वाला जो है 15 महीने से ज़्यादा का प्रोग्राम है, ठीक है। और इसके लिए जो है पाँच हज़ार रुपये इनिशियली आप फीस देकर ज्वाइन कर सकते हैं इनिशियल इंस्टॉलमेंट के थ्रू। चलिए चलते हैं आज के, ये देखिए पेमेंट डिटेल्स हैं, UPI, net banking, QR code, ठीक। आज से चलिए motivation, मोटिवेशनल कोट देख लेते हैं। बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मतलब जो आज आपने किया उसमें कुछ सुधार करते जाओ। कल आ, कल आपका और बेहतर हो गया, लेकिन जब कल आया तो आपने आज फिर उसमें कुछ सुधार किया। जैसे मैं कहता हूँ रोज सुधार करते रहना चाहिए, छोटे छोटे बड़ा चेंज लाता है ये। तो बेहतर से बेहतर की तलाश करो, मिल जाए नदी तो समुंदर की तलाश करो। कहीं भी मतलब ये मत सोचो कि यार जो मुझे मिल गया वही बेस्ट था, ठीक, वो सब देखिए बाद साठ साल के बाद कर लेना, अभी नहीं। अभी अगर आप पढ़ रहे हो तो आपके अंदर एक जिज्ञासा होनी चाहिए, एक इंक्विजिटिव माइंड होना चाहिए, एक आपका ज्ञान पिपासु आप होने चाहिए कि किस तरीके से मैं एग्ज़ाम का अगर मुझे क्लियर करना है तो क्या-क्या चीज़ें, कितना लिमिटेड पढ़कर, कितनी मल्टीपल रिवीजन करके, कैसे एक राइट गाइडेंस, क्वालिटी गाइडेंस और ऑर्गेनाइज वे में पढ़ के आपको सिलेक्शन लेना है, ठीक, उसको समझो। और जब ias बन जाओ तब भाई साहब ऐसे ias बनो कि ज-, वैसे नहीं कि सब लोग की तरह बस आए अपना जीए नोट छापे और फिर जो है रिटायर हो गए, ठीक है ना। मतलब ज़्यादातर ऐसा धारणा है, मैं, मैं नहीं कह रहा हूँ, ठीक। आपको क्या करना है, आपको नाम, मतलब आप जो है ias सिविल सेवा के लिए ले गए हो ना, तो वो चीज़ कर लीजिए, ये बात है, ठीक। तो जब मिल जाए नदी तो समुंदर की तलाश करो, टूट जाते हैं शीशे पत्थरों की चोट से। मतलब शीशे क्या है, एक पत्थर मारो तड़ से टूट जाता है, ठीक। टूट जाते हैं शीशे पत्थरों की चोट से, बहुत आसान काम है, ये आसान काम हर कोई कर लेता है। टूट जाए पत्थर ऐसे शीशे की तलाश करो, मतलब पत्थर को तोड़ने वाला शीशा बनो यार, ये चीज़ यहाँ पर कहा जा रहा है। कंफर्ट जोन में रहकर, कंफ्यूज रहकर कभी कोई चीज़ हासिल नहीं होगी। एम अपना साफ रखो, उसके लिए हर चीज़ को अपना जरिया बनाओ उस एम को पाने के लिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम।